So hi guys, welcome to my new video. So आज मेरे पीछे आप एक मस्जिद को देख रहे हैं, वो मस्जिद सदने कसाई की है। वो कसाई पने का काम करता था। एक दिन उसकी दुकान पे एक शाम को ग्राहक आता है, वो उससे कहता है कि मुझे बकरे की एक टांग चाहिए। सो वो दुकान बंद कर रहा था, उसने मना भी किया उसको, लेकिन वो ग्राहक माना नहीं, इसीलिए उसको दुकान दोबारा खोलनी पड़ी। पर जब वो बकरे के पास उसकी टांग काटने के लिए जाता है तो बकरा उसको ऐसा महसूस होता है कि बकरा वो बोलने लग जाता है और वो उसको वहीं छोड़ के जब अपनी दुकान पे आता है तो जो आदमी उसकी दुकान पे मांस खरीदने के लिए आया था वो दुकान पर नहीं होता। उसको भगवान ने दर्शन दिए थे उस दिन, तो उस दिन से उसने कसाई पने का काम छोड़ के परमात्मा को उसका नाम जपना स्टार्ट कर दिया था। तो आइए जी देखते हैं कुछ उसका इतिहास है जो आपके साथ साझा करते हैं। सो आइए जी देखते हैं मस्जिद को।
सो आप मस्जिद को देखेंगे काफ़ी बढ़िया नज़ारा देखने को मिल रहा है। सो अभी इसके बाउंड्री भी इसकी है, अंदर स्टैंड भी है, रेलवे लाइन के बिल्कुल पास पड़ती है ये। शायद यहाँ पे पानी का एक स्रोत रहा होगा पहले ज़माने में, जो लोग मस्जिद में आते होंगे वो हाथ पैर धोने के लिए उनके। सो आइए नज़दीक से आपको दिखा देते हैं। इसको जो नाम दिया गया है वो स्मारक का नाम दिया गया है। ये बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे गवर्नमेंट का कि आप कोई भी इस बिल्डिंग को नुकसान वगैरह नहीं पहुँचा सकते, ये नोटिस लगाया गया है। सो आइए जी अंदर से देखते हैं। सो आप देखेंगे काफ़ी डिज़ाइनिंग हुई हुई है इस पे, और जो इसकी दीवारें हैं वो कम से कम 10-12 फुट चौड़ाई में है। ये इसका मेन हॉल रहा होगा किसी टाइम में। काफ़ी डिज़ाइनिंग इस पे हुई हुई है। इसके ऊपर एक सेंटर में मेन गुम्मट रहा होगा बड़ा, आप देख सकते हैं चारों तरफ घूम के इसके। सो साइडों में इसके रूम वगैरह भी बने हुए हैं। सो जितना हम हमें नॉलेज है या हमें नेट पर से नॉलेज मिली है, सो हम आपके साथ साझी कर रहे हैं वो।
ये जो पूरी इमारत है वो सरहंदी ईंटों से बनी हुई है। सो आइए जी देखते हैं अंदर जाके। सफाई काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे। यहाँ पे कुछ काम भी चल रहा है। सो ये देखेंगे आप इसमें चार गुम्मट हैं साइडों में, जो बाहर आपने देखा था वो मेन गुम्मट था जो सेंटर में था इसके। सो काफ़ी बड़ी मस्जिद है ये। यहाँ पे सदना जी थे वो आप कह लीजिए परमात्मा परमात्मा का नाम लेते थे। जब उन्हों उनको परमात्मा के दर्शन हुए उस दिन से उन्होंने जो कसाई पने का काम था वो छोड़ दिया था। सो ऐसा उनके बारे में कई किस्से सुनाई देते हैं या गांव में कोई बुज़ुर्ग होते हैं वो भी पहले ऐसे किस्से सुनाते थे। सो आप देखेंगे ऐसे बने हुए हैं इनके अंदर। ये पूरा जो एरिया है ओरिजिनल है, सरहंदी ईंटों का ये बना हुआ है, लाल मिट्टी वगैरह यूज़ हुई है इसमें। आप देखेंगे ऐसे अब किस चीज़ के लिए यूज़ होते थे वो तो कुछ प्रॉपर बताया नहीं जाता। सो ये एक दरवाज़ा है यहाँ पे, ये लॉक है, शायद इसमें कोई सामान वगैरह रखा हुआ होगा, होगा इनका। सो इमारत काफ़ी बड़ी है और काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ पे दो कुएं हैं। ये कुआं है जो ये तो शायद अभी बना है, बाद में बनाया गया है, लेकिन जो इसके साथ में कुआं है दूसरा, ये पुराने इतिहास का है। सो ऐसी ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है जो आप तक ज़रूर पहुंच सके। सो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, thanks.